आप में से कुछ लोगों को तो याद होगा कि अब से करीबन तीन साल पहले 2021 में मैंने आपको एक खबर दी थी जिस पर मुझे आज तक सबसे ज़्यादा हेट मिला है। और वो खबर थी रूस और पाकिस्तान की, जिसमें मैंने आपको बताया था कि रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव, जो कि आज भी रूस के विदेश मंत्री हैं और व्लादिमीर पुतिन के राइट हैंड माने जाते हैं, वो गए थे पाकिस्तान के दौरे पर और उन्होंने उस समय कहा था कि हम पाकिस्तान के साथ अपने संबंधों को नई ऊंचाई पर ले जाने को तैयार हैं और अब हम पाकिस्तान को एडवांस हथियार भी बेचेंगे। और उस समय आप में से 90 परसेंट लोगों ने इस पर कहा था कि ऐसा कतई नहीं होगा, रूस और पाकिस्तान के संबंध कतई बेहतर नहीं हो सकते। लेकिन पिछले तीन सालों से लगातार मैं आपको खबरें दे रहा हूं कि कैसे रूस अपनी नज़दीकियां पाकिस्तान के साथ बढ़ा रहा है। उदाहरण के तौर पर रूस के विदेश मंत्री के 2021 वाले दौरे के बाद दर्जनों बार रूस और पाकिस्तान की सेनाएं युद्धाभ्यास कर चुकी हैं। कभी रूस की सेना पाकिस्तान आती है तो कभी पाकिस्तान की सेना रूस जाती है। इसके अलावा पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और रूस के राष्ट्रपति का जो मिलना जुलना है लगभग अब हर छः महीनों के बाद हो रहा है, यानी कि क्लोजनेस बढ़ रही है। इसके अलावा छोटे हथियारों की जो सप्लाई है वो भी रूस शुरू कर चुका है पाकिस्तान को। इसके अलावा पाकिस्तान अपने व्यापारिक संबंध भी बढ़ा रहा है। लेकिन आज जो खबर सामने आई है वो इन सबसे ज़्यादा बड़ी है। दरअसल आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, रिपोर्ट निकलकर सामने आई है कि पाकिस्तान को रूस ने एक ऐसा हथियार बेच दिया है जो भारत का P.O.K वापस लेने का जो प्लान है उस पर पानी भी फेर सकता है। जी हाँ, इस हथियार का नाम है एस थ्री हंड्रेड फिफ्टी, जो कि एक स्पाई कैम है और इसीलिए इसका पूरा नाम है super cam S three hundred fifty. और इस हथियार का काम है दुश्मन पर गहरी निगाह रखना, खासकर कि रात के वक्त। और पाकिस्तान ने रूस से खरीदा भी इसे इसलिए है क्योंकि पाकिस्तान को डर है कि भारत किसी भी दिन अचानक रात को हमला करके P.O.K से उसकी सेना को पूरी तरीके से नेस्तो नाबूद करके P.O.K पर अपना कब्जा ले सकता है। और एक बार भारतीय सेना P.O.K पर कब्जा ले ले, उसके बाद उसके पास चाहे परमाणु हथियार है, कोई भी हथियार है, वो उनका इस्तेमाल नहीं कर पाएगा इंटरनेशनल कम्युनिटी के प्रेशर में आकर। इसी वजह से वो भारत के प्लान को फेल नहीं कर सकता। इसीलिए इनके अनुसार भारत को रोकने का एक ही तरीका है कि भारत की रणनीति का पता इन्हें पहले ही लग जाए और इस वजह से इन्होंने ये spy cam S three hundred fifty drone खरीदा है रूस से, जिससे कि ये रात के समय भी अपनी जो सीमा है भारत के साथ लगी हुई, खासकर कि P.O.K वाली सीमा, वहां पर गहरी निगाह रख पाएं, रात के वक्त भी भारत कोई भी हलचल करता है तो इन्हें पता लगे। वहीं इस खबर से भारत बिल्कुल गुस्से में है, क्योंकि अभी तक भारत और रूस के बीच में ये अंडरस्टैंडिंग थी कि अगर ऐसे एडवांस हथियार भारत के किसी दुश्मन देश को रूस बेचेगा तो पहले भारत से पूछेगा। अगर भारत उस पर वीटो लगा देता है, यानी कि मना कर देता है, तो फिर रूस नहीं बेचता था। लेकिन इस बार तो रूस ने वीटो लगाना तो छोड़िए, पूछा भी नहीं भारत से और चुपचाप पाकिस्तान को ये स्पाई कैम सप्लाई कर डाले। इसीलिए ये खबर भारत के लिए डबल झटके की तरह है, लेकिन निश्चिंत हो जाइए, भारत की तरफ से रूस को जवाब तो मिलेगा, क्योंकि हमने देखा है पिछले छः सात सालों में जब भी किसी देश ने, चाहे वो अमेरिका हो, रूस हो, तुर्की हो, कोई भी हो, जिसने भी भारत के हितों को नुकसान पहुंचाया है या पाकिस्तान को हाई एंड वेपन सप्लाई करे हैं, भारत ने उसका इलाज एक महीने के अंदर अंदर किया है। रूस का भी हमने किया था 2021 में, इस बार 2024 में भी होगा आने वाले एक डेढ़ महीने के अंदर अंदर, और तब हो सकता है कि रूस इस डील को कैंसिल कर दे या फिर से कम भविष्य में पाकिस्तान को हथियार बेचने से परहेज करे, क्योंकि बात सिर्फ रूस की नहीं है, बाकी देशों को भी संदेश देना जरूरी है। क्योंकि मान लीजिए अभी हम रूस के खिलाफ कुछ नहीं करते तो रूस को भी लगेगा यार ये तो कुछ भी नहीं करने वाले, अभी तो हमने ड्रोन बेचे हैं, चलो पाकिस्तान को लड़ाकू विमान बेचकर मोटी रकम कमाते हैं। या फिर बाकी देशों को भी देखने में लगेगा यार जब इनके फ्रेंडली देश रूस जैसे देश पाकिस्तान को हथियार सप्लाई कर रहे हैं तो हम पाकिस्तान को क्यों ना बेचें, हम क्यों पैसा ना कमाएं। इसीलिए ना सिर्फ रूस बल्कि बाकी देशों को संदेश देने के लिए कि भारत की नीति कितनी ज़्यादा कड़ी है पाकिस्तान के हथियार सप्लाई को लेकर, हमें रूस का इलाज करना होगा ताकि रूस भी रुके और उसे देखकर बाकी देश भी सबक लें कि पाकिस्तान को हथियार सप्लाई करने पर भारत क्या अंजाम करता है।